हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं मार्गदर्शन सीरीज के बारे में। मार्गदर्शन सीरीज जो है बच्चों की उन सारी सवालों के जवाब के लिए जो है हमारी टीम ले मिलकर निकाला है, ठीक है बच्चों। इसमें आपको सारी गाइडेंस मिलेगा कि किस तरह से जो है आप CUET का फॉर्म फिलिंग से लेकर आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए, यूनिवर्सिटी कौन-कौन से आपको चॉइसेस करने हैं, एक कोर्स के साथ आप अगर दो कोर्स की चॉइस कर रहे हैं तो आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, किस तरह से आप फॉर्म भरोगे और क्या-क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स चाहिए होती है। इसके अलावा जो है आपको मेंटर्स जो अपने इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के लिए भी सेशंस लेंगे और लास्ट में बच्चों आप लोगों को एक स्ट्रेटेजिक प्लान 60 डेज का बताया जाएगा, जिसके माध्यम से आप जो है किस तरह से CUET 2022 को जो है क्रैक कर सकते हैं बच्चों। अगर आप सबसे पहली बार अगर इस चैनल को विजिट कर रहे हैं बच्चों, तो हम आपको बताना चाहेंगे कि बच्चों लास्ट 4 मंथ से ही जो है हम और हमारी टीम जो है निरंतर रूप से CUET 2022 के लिए जो है बच्चों को प्रिपरेशन करा रही है। और इसके लिए जो है बच्चों पार्टिकुलरली फोकसिंग ऑन CUET 2022 हमारा ऑलरेडी एकलव्य बैच चल रहा है बच्चों, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके विजिट कर सकते हैं बच्चों। और इसके लिए जो है आप यहाँ पे आपको लिंक जो है यहाँ नीचे दिया जाएगा, ऐप पे भी आपको जो है सारी वीडियोस और सारी कंटेंट अवेलेबल है बच्चों। तो जो भी पहली बार चैनल पे है जरूर से एक बार ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा बच्चों। अगर हम बात करें इस वीडियो में, तो इस वीडियो में पार्टिकुलरली जो है मैं बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के कोर्स के बारे में आपको बात बताने वाला हूं। उसमें भी दो मेजर एस्पेक्ट्स को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एक आपका सब्जेक्ट ऑफ चॉइस क्या होना चाहिए और दूसरा किन किन यूनिवर्सिटीज में जो है आपका बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की डिग्री होती है। अगर हम ऐसे बात करें सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का जो एंट्रेंस टेस्ट हो रहा है CUET, तो उसमें जो है अलग-अलग कोर्सेज के लिए आपके काफ़ी सारे यूनिवर्सिटीज़ के चॉइसेस रहते हैं। लेकिन अगर हम बात करें बच्चों बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए, तो इसमें जो है बच्चे आपके पास तीन ही यूनिवर्सिटीज़ की चॉइस है। बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर जो है एक 4 ईयर्स का जो है अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, एक प्रोफेशनल डिग्री है बच्चों, जो सिर्फ और सिर्फ आपको तीन यूनिवर्सिटीज़ में जो है CUET के माध्यम से मिलेगा। एक है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, दूसरा आपका विश्व भारती यूनिवर्सिटी और तीसरा है बच्चों नागालैंड यूनिवर्सिटी। इनके अलावा दो और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है, मेवाड़ और गलगोटियाज, जिसमें जो आपको CUET के माध्यम से आप बीएससी एजी का पार्ट हो सकते हो। तो इन दो यूनिवर्सिटीज के बारे में मैं लास्ट में आप लोगों को कुछ चीजें बताऊंगा। फिलहाल जो हम लोग बात शुरू करते हैं, सबसे पहला जो है बच्चों बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। अगर हम बात करें काशी हिंदू विश्वविद्यालय और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की, तो यहाँ पढ़ना जो है इंडिया के लाखों बच्चों का जो है सपना रहा है। ड्रीम यूनिवर्सिटी के रूप में आप ये ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर ही ऐसा कोर्स है जिसमें maximum number of applicants apply करते हैं। अब इसमें भी CUET के माध्यम से जब एग्जाम हो रहा है बच्चों, तो इसके एग्जाम पैटर्न में कुछ बदलाव हुए हैं। तो इसमें जो है बच्चों एक चीज और सबसे पहले बता दूं आपको कि बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए जो बच्चे टारगेट कर रहे हैं उनको सेक्शन 1 और सेक्शन 3, यानी कि सेक्शन 1 में लैंग्वेज और सेक्शन 3 में जो है बच्चों जनरल टेस्ट, ये अटेम्प्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो ये डाउट आप लोग क्लियर कर लीजिए। अब अगर हम बात करें बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, तो सेक्शन 2 में जो है बच्चों आपको बस अटेम्प्ट करने होंगे 3 सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन, वो भी तीनों में से कोई एक आप कर सकते हो। एक आपके पास कॉम्बिनेशन है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, यानी कि आप पीसीएम से कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन है आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, यानी कि आप बी से कर सकते हैं बच्चा, और तीसरा आपके पास है बायोलॉजी, केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर, यानी कि ए बी सी। तो इनमें से तीनों में से कोई एक कॉम्बिनेशन जो है आपको लेना है बच्चों। और अगर आप यहाँ पे चूज करते हो इनमें से कोई भी एक कॉम्बिनेशन, तो आपके इन्हीं में से तीन सब्जेक्ट में से जो कॉम्बिनेशन आप चूज किए रहोगे उसी के मेरिट स्कोर से ही आपका जो है यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग के समय पर आपका मेरिट डिसाइड किया जाएगा, ठीक है। तो आपको ये डिसाइड कर लेना है कि किसको कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। अब फिर हम लोग बात करते हैं दूसरे यूनिवर्सिटी जो CUET का पार्ट है बच्चों, उसमें हम लोग अगर बात करें विश्व भारती यूनिवर्सिटी के लिए, तो बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए यहाँ पे सेक्शन टू में बच्चों आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, या तो फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, और तीसरा ऑप्शन है बच्चा फिजिक्स, केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर। मतलब यहाँ पर भी आपको जो है तीन सब्जेक्ट चूज करने होंगे सेक्शन टू में, उसके भी तीन कॉम्बिनेशंस आपको दिया हुआ है। एक या तो इधर आप पीसीएम कर सकते हो बच्चा, या तो फिर पीसीबी कर सकते हो, या तो फिर बच्चों आप पीसीए कर सकते हैं। तो ये तो आपके दो यूनिवर्सिटीज के अलग अलग चॉइस डोमेन के थे। अब तीसरा यूनिवर्सिटीज अगर हम देखेंगे बच्चों, नागालैंड यूनिवर्सिटी, तो वहां पे भी बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की डिग्री दी जाती है बच्चों, और इसके लिए जो है आपको सिर्फ और सिर्फ ओनली एग्रीकल्चर चूज करना है एज अ डोमेन सब्जेक्ट। अब एक चीज और बता दें कि इस तरह से अब स्टूडेंट्स की कंफ्यूजन क्या हो जाती है कि सर हम किस सब्जेक्ट की चॉइस करेंगे ताकि हम मैक्सिमम नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज के लिए एलिजिबल हो। CUET का मुख्य टारगेट यही था कि एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप ऐसा चूज करो बच्चों जिससे आप मैक्सिमम डाइवर्स यूनिवर्सिटीज आप चूज कर सकते हो और आपके पास एक अपॉर्चुनिटी रहे अलग अलग यूनिवर्सिटी चूज करने का। अब बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए क्या वो हुक्म का इक्का है या फिर क्या वो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन हो सकता है जिसके माध्यम से जो है बच्चे तीनों यूनिवर्सिटीज में जाएंगे, तो उसको एक बार देख लेते हैं बच्चों, ठीक है। तो सबसे पहले तो अगर हम बात करें यहाँ पे पीसी फिजिक्स जो है बच्चों, ये कंपलसरी सेक्शन था हमारा विश्व भारती यूनिवर्सिटी के लिए, यानी कि पीसीएम, पीसीबी या पीसीए, ये तीन आपके ऑप्शंस थे। नागालैंड में आपको पूर्ण रूप से एग्रीकल्चर करना था। केमिस्ट्री जो आपका विश्व भारती और BHU में कंपलसरी था, और BHU में एक और सब्जेक्ट आपको लेना था जो था मैथ बायो BHU के लिए। यानी कि आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या हो सकते थे बच्चों, या तो जो मैथ्स वाले बच्चे हैं उनके लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और एग्रीकल्चर, जो बायो वाले बच्चे हैं उसके लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और एग्रीकल्चर। यानी कि जो बायो से हैं उनके लिए पीसीबीए और जो मैथ्स से हैं पीसीएमए। यानी कि ये दो, ये चार सब्जेक्ट अगर आप चूज करोगे तो कहोगे सर अब यूनिवर्सिटीज तो अपने तीन ही सब्जेक्ट की डोमेन डिसाइड कर रही है। तो बच्चों एक चीज आपको बता दें कि इन चार सब्जेक्ट में से जो आपके तीन बेस्ट रहेंगे ना, लेकिन वो तीन बेस्ट आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में भी होने चाहिए। जैसे मान लो कोई एक बच्चा है जो BHU के लिए फॉर्म भर रहा है, उसने पीसीएमए से फॉर्म भरा, ठीक। अब अगर वो पीसीएमए से फॉर्म भर रहा है और अगर उसका मैथ में, मान लीजिए उसका एग्रीकल्चर में थोड़ा कम नंबर आया है और मैथ में ज़्यादा नंबर आया है, तो बच्चों उसका पीसीएम जो है काउंट होकर उसकी मेरिट लिस्ट बना दी जाएगी। मतलब बेस्ट ऑफ थ्री, वो भी तीन जो सबसे अच्छा रहेगा आपका वही जो है यूनिवर्सिटीज चूज करने वाली है, ठीक है। ये चीज़ को भी क्लियर कर लीजिए। जैसे मान लो कोई बच्चा बायो वाला है और उसने यहाँ पे पी सी बी ए से बायो में BHU का फॉर्म भरा, अगर उसका फिजिक्स में मान लीजिए कम नंबर आया है तो उसका ऑटोमेटिक ए बी सी जो है BHU लेकर उसमें मेरिट लिस्ट बना देगी बच्चों। तो आपके लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए, तो एक बार फाइनली बता दूं आपको। अगर आप मैथ बैकग्राउंड से हैं तो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और एग्रीकल्चर चूज करिए। अगर आप बायो बैकग्राउंड से हैं या अगर आप इंटर एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड से हैं तो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और एग्रीकल्चर, ये चार सब्जेक्ट चूज करिए बच्चों। और इन चारों सब्जेक्ट का जैसे कुछ बच्चों का होगा कि सर अभी तक तैयारी नहीं किया था, तीन ही सब्जेक्ट में हम लोग मान के तैयारी कर रहे थे, तो घबराना नहीं है बच्चों। एकलव्य बैच जो BHU के और CUET एंट्रेंस के लिए जो हम लोग चला रहे हैं बच्चों, उसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स की जो free classes, free of cost जो आप लोगों की क्लासेस हमारी मॉर्निंग से लेकर इवनिंग लेट नाइट दस बजे तक जो हमारी क्लासेस चलती रहती है बच्चों। आप लोग करना क्या है, बस चैनल को विजिट करना है और CUET के लिए जो स्पेशल बैच है एकलव्य बैच, इस चीज़ पे बच्चों आपको मेनली फोकस करना है। इस तरह से अगर आप करते रहेंगे तो आप PCMA या PCBA इस तरह के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के साथ जो है आप अपना तैयारी कर सकते हैं। और इस चीज़ के लिए आप कम्युनिटी पोस्ट को भी जो है रेगुलर जो है आपको सारी शेड्यूल जो हम लोगों की होती है रेगुलर क्लासेस की, वीकली शेड्यूल, डेली शेड्यूल, सब कुछ जो है कम्युनिटी पोस्ट पे रिलीज की जाती है बच्चों एकलव्य बैच की। तो ज़रूर से आप लोग उसको विजिट करिए और सारी चीज़ें जो ऐप पे भी आपको जो है मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए सारी प्लान्ड वे में और स्ट्रक्चर्ड वे में एक सिलेबस को हम लोग डिजाइन किए हुए हैं। जैसे ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ रैंडमली नहीं चल रहा है। जैसे अगर मान लो मैं एग्रीकल्चर पढ़ाता हूं बच्चों, तो अगर हमने एग्रोनॉमी शुरू किया था तो वन बाय वन बच्चों एग्रीकल्चर एग्रोनॉमी सेक्शन के तीस लेक्चर्स ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं। हॉर्टिकल्चर में ऑलरेडी जो हमारा सत्रह अठारह लेक्चर्स हो चुके हैं, सॉइल साइंस में बारह लेक्चर्स हुए हैं। तो एक स्ट्रक्चर्ड वे में आपको जो है पूरी प्लानिंग के साथ एमसीक्यू, डीपीपी, टेस्ट सीरीज सारी चीज़ें जो है आपको मिल जाएगा बच्चों। ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हो। और एक चीज़ और बच्चों, अगर जिन बच्चों को इस तरह के ये सारी पीडीएफ अगर आप लोगों को इंपॉर्टेंट पीडीएफ चाहिए बच्चों, तो आप हमारा ऐप जो है Basic Siksha डाउनलोड कर सकते हो। वहां पर जब इंपॉर्टेंट पीडीएफ के सेक्शन में जाएंगे तो आपको ये चीज़ें जो है सारी पीडीएफ फाइल्स जो आपको वहां पे अवेलेबल हो जाएगा बच्चों। और अगर बात करेंगे और पीछे के भी वीडियोज़, जैसे अगर आप ऐप में जाओगे तो आपकी पुरानी वीडियोज़ भी सारे कोर्स वाइज जो है वहाँ पे स्ट्रक्चर्ड वे में लेक्चर बाय लेक्चर जो है दिया गया है। सारे पीडीएफ फाइल्स भी वहाँ पे अपलोड किए गए हैं। जैसे आप कोई भी एक लेक्चर मान लो एग्रोनॉमी का देख रहे हो तो वहाँ पे जो है आप लोगों को दिया गया है और ये सारे चीज़ें जो है आप लोगों को वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। और एक चीज़ और बच्चों, वहाँ पे जो हम लोगों की टाइमली जो है फ्री टेस्ट भी हम लोग शेड्यूल करते रहते हैं टाइम टाइम पे, और डीपीपी सीट्स भी आपको मिलेगा, ठीक है। सारा और मोर डिटेल्स के लिए आप लोगों को बच्चों ऐप डाउनलोड करना है और वहाँ एक बार विजिट जरूर से कर लीजिएगा बच्चों। और ये मार्गदर्शन सीरीज से जो हम लोग का वादा, यही हमारी पूरी टीम की वादा है कि आप लोगों का कोई भी ऐसी डाउट ना रहे जो हम लोग की इस सीरीज में अनआंसर्ड हो, यानी कि सारे डाउट्स जो है बच्चों जो भी बच्चों के एंड से रहेंगे, सारी चीज़ें जो हम लोग मार्गदर्शन सीरीज में सॉल्व करने वाले हैं। आपको तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था हम क्या क्या करने वाले हैं। अगर इसके अलावा भी आपके कोई और डाउट्स हैं तो बच्चों जरूर से कमेंट करना, उनको भी हम लोग जो है इस सीरीज का पार्ट बनाएंगे और इसको जो है आगे बढ़ाएंगे बच्चों। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में बच्चों, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं जैसे CUET में आपका स्ट्रेटेजिक सेशन के बारे में, फॉर्म फिलिंग कैसे करते हैं, वो सारा चीज़ हम लोग करके दिखाएंगे बच्चों। तो जुड़े रहिएगा मार्गदर्शन सीरीज में। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।